नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है आप सभी को बसंत पंचमी की हार्दिक शुबकामनाय सनातन धर्म में बसंत पंचमी का पर्व माग मास के शुकल पक्ष की पंचमी तिती को मनाया जाता है इस दिन मासरस्वती की विधिवत पूजा अर्चना की जा खास माना जाता है आज का दिन सभी शुब कारियों को करने के लिए बहुत ही शुब होता है अबूज मुहूर्त रहने के कारण बिना किसी महूर्त के विचार किया बसंत पंचमी के दिन आप किसी भी नए कारिय की शुरुआत कर सकते हैं तो आज आपको बताते हैं साल दो हज में बसंत पंचमी का त्योहार कब है पूजा का शुब मुहूर्त कब से कब तक रहने वाला है पंचमी थिती कब से कब तक रहेगी मायताओं के अनुसार जब ब्रहमान के निर्माता श्री ब्रहमान जी ने जीवों और मनुश्यों की रचना की और जब उन्होंने सुरक्षित आरायन के आदेश पर भ्रहमा जी ने अपने कमंडल से प्रित्वी पर जल छड़का धर्ती भर गिरे जल में प्रित्वी को कक्मप्ती कर दिया और एक चतुर भुज सुंदर्स्त्री एक अध्भुज शक्ती के रूप में प्रकट हुई उसे देवी के हाथ में वीना दूसरे हाथ में मुद्रात था अन्ने दो हाथों में पुस्तक और माला थी श्री भ्रहमा जी ने उसे दिव्य शक्ती से वीना बजाने का आग रह किया वीना की धुन के कारण प्रित्वी पर रहने वाले सभी जीवों मनुशियों को वानी प्राप्त हुई और उसे क्षन के बाद उसे देवी शक्ती को देवी सरस्वती कहा गया देवी सरस्वती ने वानी सहित सभी आत्माओं को ग्यान और बुद्धी प्रदान की मायता है कि इस पंचमी को देवी सरस्वती की जयनती के रूप में मनाया जाता है क्यूंकि यह घटना माग महीने की पंचमी को हुई थी और देवी सरस्वती को बागेश्वरी भगवती शारदा मीनवा दिनी और वागदेवी अने को नाम से पुकारा जाता है संगीत की उत्पत्ती के कारण उन्हें संगीत की देवी के रूप में भी पूजा जाता है पुरानों में बसंत पंचमी को मुख्य रूप से नई शिक् गया है साल दो हजार चोबिस में 14 फर्वरी बुदवार के दिन बसंत पंचमी है यदि आप उपवास रखना चाहते हो तो इसी दिन आप उपवास भी रख सकते हैं पंचमी थेती प्रारंब होगी 13 फर्वरी मंगलवार की दोपहर 2.43 मिनट से इसकी समापती होगी 14 फर्वरी बुदवार की दोपहर 12 बजकर 10 मिनट पर उद्धय थेती के अनुसार 14 फर्वरी को ही पंचमी का पर्व मनाया जाएगा वसंत पंचमी की पूजा का यानी देवी सरस्वती की पूजा का शुब महूर्त रहेगा 14 फर्वरी को सुबह 7 बजे से लेकर दोपहर 12 बजकर 10 करनी चाहिए देवी सरस्वती की प्रतिमा या फिर तस्वीर को पीले रंग के वस्त्र अर्पित करके उनका शिंगार पीले फूलों से करना चाहिए रोली चंदन हल्दी के सर या फिर पीले या फिर सफेद रंग के फूल मां को आप अर्पित करें भोग में पीली मिठाई और अक्षे तरपित करें पूजा के स्थान पर आप वाध्ययंत्र जैसे की आपके पास बासुरी हो हार्मोनियम तब लागिटार या दिया आप संगीत से जुड़े हुए लोग हैं और जो लोग शिक्षा से जुड़े लोग हैं यानि की जैसे स्टूडेंट होते हैं उनके लिए यह दिन बहुत ही खास होता है तो आज के दिन आप अपनी बुक्स की कॉप्स की या पेंसिल कलम या पें की आप पूजा कर सकते हैं इसके आलावा आज के दिन आप अपने मोबाइल लेप्टॉप की भी पूजा कर सकते हैं क्यूंकि यह सभी वस्तुएं भी शिक्ष पूजा कर रहे हैं तो ध्यान रखें कि इस दिन किसी भी प्रकार के पेड़ पौधे को नहीं काटना चाहिए, किसी को अपशब्द नहीं कहना चाहिए और भूल कर भी शिक्षा से जुड़ी भी जो भी चीज है या संगीत से जुड़े जो भी इंस्ट्रूमेंट है उनका अपमान नहीं करना चाहिए उम्मीद है जानकारी आपको पसंदा ही होगी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो हमारे चानल को सब्सक्राइब करें